नमस्कार दोस्तों, मैं advocate Vishnudhari Singh Vishnudhari Singh legal channel में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप जैसा कि जानते हैं, प्रत्येक रविवार को मेरा क्वेश्चन आंसर सीरीज होता है। तो आइए दोस्तों, आज रविवार है, आज आपके चुनिंदा प्रश्नों का उत्तर मैं अपने प्रश्नोत्तर सीरीज के वीडियो के माध्यम से देने का प्रयास करूं। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है प्रभात कुमार मोहंती का कि मैंने काफ़ी पहले एक ज़मीन खरीदा था, लेकिन उसका dakhil kharij नहीं करवाया था। वर्तमान में वह ज़मीन वहाँ पर है ही नहीं। अब मैं किस चीज़ से कौन ज़मीन का dakhil kharij करवाऊँ और वो ज़मीन हम कैसे प्राप्त करें। मोहंती साहब, उत्तर में मुझे कहना है, ज़मीन वहाँ नहीं है ये तो आप नहीं कह सकते। अगर आपका आपके रजिस्ट्री पर खाता प्लॉट सही लिखा है, बेचने वाला भी सही है, तो ज़मीन भी निश्चित तौर पर होगा। आपका ज़मीन कोई दूसरा व्यक्ति कब्जा कर लिया होगा या बेचने वाला ही आपके dakhil kharij न कराने के चलते जालसाजी करके किसी दूसरे को बेच दिया होगा। आप उस ज़मीन के बारे में सीओ के ऑफिस में जाएं, सर्किल ऑफिसर तहसीलदार के ऑफिस में जाएं, वहां से पता लगाएं कि यह ज़मीन किसके नाम पर dakhil kharij हो चुका है या यह ज़मीन कहाँ है। तो सीओ उसका डिमार्केशन उस ज़मीन का करवाएंगे, उस ज़मीन की चौहद्दी निकाल देंगे, उसके बाद उस ज़मीन का आप dakhil kharij करवा कर ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके रजिस्ट्री पर कोई गलत खाता प्लॉट नंबर चढ़ा करके विक्रय पत्र बनवाए हुए हैं तो निश्चित तौर पर मानिए ऐसा रजिस्ट्री शून्य होता है और आपको ज़मीन नहीं मिलेगा। अगला प्रश्न है सुमित सेंगर जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि क्या रजिस्ट्री ऑफिस में रजिस्ट्री करते समय वोटर आईडी कार्ड का भी जांच करता है? उत्तर में मुझे कहना है, वहाँ किसी आपके दस्तावेज का जांच नहीं होगा, लेकिन आपके द्वारा आपका प्रमाण पत्र देना होगा, आपकी पहचान का प्रमाण पत्र देना होगा। चाहे आप आधार कार्ड दें, वोटर आईडी कार्ड दें या स्कूल कॉलेज का कोई सर्टिफिकेट दें या कोई आइडेंटिटी कार्ड तो आपको देना होगा, ताकि आपकी पहचान साबित हो सके कि यह ज़मीन बेचने वाला व्यक्ति आप ही हैं, अन्य कोई जाली फरेबी करके ज़मीन नहीं बेच रहा है। अगला प्रश्न है जोगेश जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि एक भाई ने बिना दूसरे भाई का दस्तखत कराए हुए dakhil kharij का आवेदन देकर तहसीलदार के यहाँ से पूरी संपत्ति का dakhil kharij करवा लिया। अब ऐसी स्थिति में मैं क्या करूं ताकि उसका dakhil kharij कैंसिल हो जाए? मुझे उत्तर में कहना है जोगेश साहब, उसके dakhil kharij का जो आदेश होगा उसका सर्टिफाई कॉपी आप तहसीलदार के ऑफिस से निकालें और उसके अगेंस्ट में DC law deputy collector of land reform के कोर्ट में अपील फाइल करें, म्यूटेशन अपील। वहाँ पर निश्चित तौर पर उनके द्वारा किए गए म्यूटेशन को कैंसिल कर दिया जाएगा और आपके नाम पर भी जितना आपका शेयर होगा उतने का म्यूटेशन आपके नाम पर भी करने का आदेश जारी कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न है नवीन जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि मेरे गांव में आने जाने का रास्ता चारों ओर से खुला है लेकिन अनाबाद ज़मीन में किसी दूसरे ज़मीन से जाता है। अब दूसरा ज़मीन वाला उस रास्ते को रोक रहा है कि हम इससे आने जाने नहीं देंगे। ऐसी परिस्थिति में अब हम गांव वाले किधर से जाएं? उत्तर में मुझे कहना है नवीन जी, आप एसडीएम के ऑफिस में जाएं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट कहा जाता है, उसके यहाँ रास्ता खुलवाने का एक आवेदन एक सौ सैंतालीस सीआरपीसी के अंतर्गत में दें। वहाँ पर एसडीएम साहब अगर यह पाए, यह देखें जांच करने के बाद कि आपके गांव वाले का आने जाने का रास्ता पहले उसी ज़मीन से था जो ज़मीन किसी का निजी ज़मीन है, तो निश्चिंत रहिए, आपके रास्ते को कोई व्यक्ति रोक नहीं सकता। एसडीएम साहब उस रास्ता को खुलवा ही देंगे और जो भी उनके ज़मीन का कीमत होगा उन्हें जिलाधिकारी के कार्यालय से या भूअर्जन के कार्यालय से, लैंड एक्विजिशन ऑफिस के ऑफिस से उनका उतना पैसा उन्हें वापस कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न है पृथ्वीराज साहब का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि सरपंच या पंचायत ने किसी के उकसावे पर आकर के जो रास्ता नहीं था उसमें बलपूर्वक रास्ता बना दिया, अब ऐसी परिस्थिति में हम क्या करें? उत्तर में मुझे कहना है कि जिसका ज़मीन है, जिसके ज़मीन में बलपूर्वक सरपंच ने या पंचायती ने रास्ता बना दिया है, वह ज़मीन वाला व्यक्ति एसडीएम के कोर्ट में जाए, वहाँ पर एक आवेदन दें कि आप पंचायती से बलपूर्वक हमारे ज़मीन में रास्ता बना दिया गया है, इस रास्ते को आप बंद करने का आदेश दें। एसडीएम जांच के उपरांत अगर पाए कि पहले से रास्ता उस ज़मीन में नहीं था और पंचायत ने बलपूर्वक रास्ता बना दिया है, तो निश्चित तौर पर बंद करने का, उस रास्ते को बंद करने का आदेश एसडीएम दे देंगे। इस प्रकार से रास्ता बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार मेरा क्वेश्चन आंसर का यह वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ। अगर आप मेरा यह वीडियो पसंद किए तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने अन्य साथियों को शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।